Hi friends, welcome back to Swara's all in one channel. और आज हम बनाने वाले हैं क्रिस्पी वेज रेसिपी, जो कि बहुत ही बढ़िया झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में मैं कॉर्नफ्लावर लूँगी, जो कि मैंने वन फोर्थ कप लिया है, और साथ ही उतना ही मैं लूँगी मैदा, ये है वन फोर्थ का, और थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट अकॉर्डिंग, और इसे अच्छे से मिक्स करके इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम एक घोल बना लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला या गाढ़ा नहीं बनाना है, इस तरह से इसके एक बैटर बना लेंगे, आप देख सकते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे सब्जियां। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं कॉलीफ्लावर लिया है, फ्रेंच बीन्स लिए हैं, कैप्सिकम, और यहाँ पे मैंने गाजर लिया है। तो ये सब मैंने आधा आधा कटोरी लिया है। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं इसकी क्वांटिटी, जैसे भी आपको पसंद हो उस तरह से। और ये है चाइनीज़ डिश, तो इसमें जाएगा लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने पाँच छः हरी मिर्च और चार लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसका पेस्ट बना लिया था बिना पानी डाले, और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। एक अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे, हर तरफ से अच्छे से कोटिंग इसकी लगनी चाहिए। और एक साइड पे मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है, तो ये तेल भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। तेल को मैंने हाई फ्लेम पे गरम किया है। तो इसमें अभी थोड़े-थोड़े करके हम ये पूरे पकोड़े हम तल लेंगे। और ये है चाइनीज़ स्ट्रीट फूड, तो ये मैं कर रही हूँ लोहे के पैन में, क्योंकि बाहर हम खाते हैं तो वो भी लोहे के पैन में ही बनाते हैं, कढ़ाई में वगैरह। तो अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो आप नॉर्मल किसी भी पैन में बना सकते हैं। तो अभी ये अच्छे से पक चुके हैं एक साइड से, तो अभी मैं इसे अलट पलट कर लूँगी और पूरी प्रोसीजर में अभी ये हाई फ्लेम पे कर रही हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं ये बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। और इसका जो कलर है वो ज़्यादा चेंज नहीं होता है, बस थोड़ा डार्क होता है, बहुत ज़्यादा ऐसे पकौड़े की तरह इसका कलर चेंज नहीं होता है। तो अभी ये हो चुके हैं, तो मैं इनको निकाल लूँगी एक प्लेट में। तो फिर से मैं वही पैन लूँगी, बस तेल थोड़ा कम कर लिया है। तो इसमें डाल दूँगी मैं थोड़े से स्प्रिंग अनियन और थोड़े से कैप्सिकम, और जो मैंने पेस्ट बनाया था अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का, तो वो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच, और इसे हाई फ्लेम पे हम चला लेंगे। और इसमें डाल दूँगी अभी मैं काली मिर्च पाउडर, तो ये मैंने ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी सी ली है, वन फोर्थ का टीस्पून। और इसमें जाएंगे अभी सॉस, तो ये ग्रीन चिली सॉस है, आप इसकी जगह पे रेड चिली सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं। ये है सोया सॉस, ये है विनेगर, और ये है टमाटो सॉस या फिर आप टमाटो केचप भी इसमें डाल सकते हैं। तो सब मैंने यहाँ पे दो दो चम्मच डाले हैं छोटे चम्मच से। और इसमें जाएगा नमक और हर सॉस में थोड़ा नमक होता है तो मैंने अभी नमक जो है वो थोड़ा कम ही डाला है। और जो पकौड़े हमने बनाए थे भी हम इसमें डाल देंगे। तो अभी इन सबको अच्छे से हम मिला लेंगे। और इसमें हम मंचूरियन की तरह सॉस वगैरह नहीं कर रहे हैं, इसका जो ग्रेवी है वो नहीं बना रहे हैं, ये पूरे ड्राई होते हैं। और सोया सॉस की वजह से इसका कलर जो है आपको थोड़ा सा डार्क लग रहा होगा। और इस डिश की खासियत ये है कि इसमें आप कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हो, क्योंकि बच्चे भी कुछ नखरे करते हैं सब्जियाँ खाने के लिए, तो वो सब्जियाँ आप इसमें डाल के भी उनको खिला सकते हैं। जैसे कि मशरूम हो गई या फिर पत्ता गोभी हो गई, कोई भी सब्ज़ी आप इसमें ऐड कर सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। तो अभी डिश बिल्कुल तैयार हो चुकी है और मैं इसे डेकोरेट कर रही हूँ स्प्रिंग ऑनियन से। बिल्कुल तैयार है ये, आप भी ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर आपको आज की मेरी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।